नमस्कार। आदर्श शिक्षण संस्थान द्वारा आयोजित ऑनलाइन शिक्षण में सभी भैया बहनों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज हम कक्षा सप्तमी का पाठ तीन हिमालय की बेटियाँ पढ़ेंगे। ये इसका तीसरा वीडियो है। इस पाठ में हम पढ़ चुके हैं कि संपूर्ण पाठ में प्रकृति के नदियाँ और पर्वतों का यहाँ पर मानवीकरण किया गया है। हिमालय पर्वत को यहाँ पर नदियों का पिता और हिमालय से निकलने वाली नदियों को हिमालय की बेटियों के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है। अब हम इसके आगे पढ़ेंगे। जिन्होंने मैदानों में ही इन नदियों को देखा होगा, उनके ख्याल में शायद ही यह बात आ सके कि बूढ़े हिमालय की गोद में बच्चियाँ बनकर ये कैसे खेला करती है। माँ बाप की गोद में नंग धड़ंग होकर खेलने वाली इन बालिकाओं का रूप पहाड़ी आदमियों के लिए आकर्षक भले न हो, लेकिन मुझे तो ऐसा लुभावना प्रतीत हुआ वह रूप की हिमालय को ससुर और समुद्र को उसका दामाद कहने में कुछ भी झिझक नहीं होती। बच्चों, अभी तक हमने देखा कि हिमालय को हिमालय से निकलने वाली नदियों का पिता के रूप में मानवीकरण किया गया और हमारे सामने उस रूप में प्रस्तुत किया गया। अब लेखक बता रहे हैं कि उन नदियों का लेखक बताते हैं कि जब इन अपने ये उद्गम स्थल से निकलती है तो इतनी उछल कूद करती हुई निकलती है कि ऐसे लगता है कि एक छोटी बालिका है जो अपने पिता की गोद में अटखेलियाँ कर रही है, उछल कूद कर रही है। और हम इनको जब मैदानी भागों में देखते हैं तो ये बड़ी शांत और गंभीर होती है और ऐसा लगता है कि ये इतनी आ, कोई कुलीन महिला की भांति, संभ्रांत महिला की भांति वो नज़र आती है। तो लेखक बता रहे हैं कि जब इनको मैदानी में देख क्षेत्रों में देखते हैं तो मैं ऐसा सोच भी नहीं सकता कि बूढ़े हिमालय की गोद में यह बच्चियाँ बनकर कैसे खेलती है। अर्थात इनका ये रूप बड़ा ही मुझे आकर्षक लगा। भले ही पहाड़ी लोगों को इनका ये रूप आकर्षक नहीं लगे, उनके लिए लुभावना नहीं हो, लेकिन मुझे इनका ये रूप बहुत ही अच्छा लगता है। और वो कहते हैं कि मुझे इस बात को कहने में कोई भी झिझक नहीं होती है कि हिमालय ससुर है और नदियाँ समुद्र उनका दामाद है, क्योंकि बेटी का जो पति है तो दामाद यानी पति, तो बेटी का जो पति है वो पिता के लिए दामाद ही होगा।
कालिदास के विरही यक्ष ने अपने मेघदूत से कहा था, वेत्रवती नदी को प्रेम का प्रतिदान देते जाना, तुम्हारी वह प्रेयसी तुम्हें पाकर अवश्य ही प्रसन्न होगी। यह बात इन चंचल नदियों को देखकर मुझे अचानक याद आ गई और सोचा कि शायद उस महाकवि को भी नदियों का सचेतन रूपक पसंद था। दरअसल जो भी कोई नदियों को पहाड़ी घाटियों और समतल आंगनों के मैदानों में जुदा जुदा शक्लों में देखेगा, वह इसी नतीजे पर पहुंचेगा। अब यहाँ पर लेखक बता रहे हैं कि मानवीकरण अब शुरू नहीं हुआ है, अर्थात किसी चीज़ का, प्रकृति की प्रत्येक चीज़ का जो सचेतन पक्ष है वो प्राचीन समय से चला आ रहा है। तो ये लेखक यहाँ पर बता रहे हैं कि कालिदास ने जो एक, उनका एक महाकाव्य था मेघदूत, जिसका नाम क्या था, मेघदूत। तो उसमें काल मेघदूत के अंदर एक इसका मुख्य जो पात्र था, पात्र का मतलब जो उस मेघदूत नाटक को, महाकाव्य को में मुख्य जो जिस प्रकार कोई नाटक होता है उसके अंदर कोई मुख्य पात्र होता है, मुख्य भूमिका निभाने वाला नायक होता है, तो उस मेघदूत का जो नायक था यक्ष और विरही यानी कि उसकी पत्नी यक्षिणी, तो विरही यक्ष ने कहा दुखी होकर के मेघदूत से, अर्थात मेघ का मतलब होता है बादल और दूत का मतलब होता है संदेशवाहक, तो मेघदूत से कहा था कि वेत्रवती नदी को प्रेम का प्रतिदान देते जाना। वेत्रवती जिसको हम वर्तमान में बेतवा नदी कहते हैं, और प्रेम का प्रतिदान देते जाना, अर्थात नदी है वो बादलों से बहुत ही प्रेम करती है, क्योंकि बादल बरसेंगे, वर्षा करेंगे, तो प्रतिदान का मतलब है कि हे बादल तुम अगर जा रहे हो मेरा संदेश लेकर, तो बेतवा नदी के आसपास तुम जरूर वर्षा करना। प्रेम का, वो तुमसे इतना प्रेम करती है, तुम बदले में प्रेम का प्रतिदान देना, यानी कि बदले में उसका दान करना या उसका उत्तर जरूर देते जाना, वहाँ पर वर्षा जरूर करते जाना। तुम्हारी वह प्रेयसी, प्रेयसी का मतलब होता है प्रेमिका, कि वो तुमसे इतना प्रेम करती है कि तुम्हें पाकर अवश्य ही प्रसन्न होगी, कि तुम जब वहाँ पर बेतवा नदी के आसपास बरसोगे तो वो अपने प्रेम का प्रतिदान पाकर, अर्थात तुम्हारा प्रेम पाकर बहुत ही प्रसन्न होगी। यह बात इन चंचल नदियों को देखकर मुझे अचानक याद आ गई और सोचा कि शायद उस महाकाव्य महाकवि को भी नदियों का सचेतन रूपक पसंद था। अर्थात हम किसी भी चीज़ को देखते हैं सचेतन यानी कि जिसमें चेतना है, जो सजीव है, और अचेतन यानी कि जिसमें जो निर्जीव है। तो अगर हमारा देखने का अलग-अलग नज़रिया होता है कि हम उस चीज़ को किस रूप में देखते हैं। अगर हम प्रकट रूप में देखते हैं तो हमें नदियों, पर्वत, तो सब चीज़, हर चीज़ हमें सजीव दिखाई देगी, एक मनुष्य की रूप से, मनुष्य के समान हमें चलता फिरता वो नज़र आएगा। तो महाकवि कालिदास ने भी नदियों को सचेतन रूप में ही पसंद किया है और हिमालय को भी उन्होंने सचेतन रूप में ही पसंद किया और हमारे सामने भी एक पिता के रूप में उसको प्रस्तुत किया। दरअसल जो कोई भी नदियों को पहाड़ी घाटी और समतल आंगनों के मैदानों में जुदा जुदा शक्लों में देखेगा, वह इसी नतीजे पर पहुंचेगा। अब यहाँ पर लेखक बता रहे हैं कि नदियाँ जहाँ अपने उद्गम स्थल पर बहुत ही पहाड़ी क्षेत्रों से वो निकलती है तो बहुत उछल कूद करती हुई निकलती है तो उनका रूप वहाँ पर अलग होता है, उनकी शक्ल वहाँ पर अलग होती है। और जब वो मैदानी भाग में चली जाती है, समतल मैदान में बहती है तो एकदम शांत और गंभीर बहती है तो ऐसा लगता है कि वो एक अच्छे परिवार से संबंध रखने वाली कोई युवती है, कोई संभ्रांत महिला है, कुलीन महिला है। काका कालेलकर ने नदियों को लोक माता कहा है, किंतु माता बनने से पहले यदि हम उन्हें बेटियों के रूप में देख ले तो क्या हर्ज है। और थोड़ा आगे चलिए, इन्हीं में अगर हम प्रेयसी की भावना करें तो कैसा रहेगा। ममता का एक और भी धागा है जिसे हम इनके साथ जोड़ सकते हैं, बहन का स्थान। कितने कवियों ने इन नदियों को दिया। एक दिन मेरी भी ऐसी भावना हुई थी, थोलिंग की बात है। मन उचट गया था, तबीयत ढीली थी, सतलुज के किनारे जाकर बैठ गया। दोपहर का समय था, पैर लटका दिए पानी में। थोड़ी ही देर में उस प्रगतिशील जल में असर डाला, तन मन ताज़ा हो गया तो लगा मैं गुनगुनाने। अब यहाँ पर लेखक बता रहे हैं कि प्राचीन समय में ही, इस पैराग्राफ में लेखक ये बता रहे हैं कि प्राचीन समय में ही नदियों का, प्रकृति का, पर्वतों का, इन सब चीज़ों का सचेतन रूप में प्रस्तुत नहीं किया जाता था, इन सब चीज़ों का मानवीकरण नहीं होता था। वस्तुतः वर्तमान समय में भी, आधुनिक समय में भी इन चीज़ों का, प्रकृति के जो विभिन्न उपादान हैं, विभिन्न जो चीज़ें हैं प्रकृति की, उन सब का मानवीकरण होता है, उनको सचेतन रूप में दर्शाया जाता है। तो काका कालेलकर ने नदियों को लोकमाता कहा। लोकमाता का मतलब होता है लोक यानी संसार, और माता का मतलब होता है जननी, अर्थात इस संसार की जननी कौन है? नदियाँ। हम हम सामाजिक में, इतिहास में भी पढ़ते हैं, जितनी भी जो नदी घाटी सभ्यताएं हैं उन सब का विकास किन के पास में हुआ है? नदियों के आसपास हुआ है। हम प्राचीन जो सभ्यताएं पढ़ते हैं तो उनमें यही देखते हैं कि इन नदी घाटियों, नदी घाट नदी घाटी के आसपास इन सभ्यताओं का विकास हुआ है। तो किंतु लोक माता बनने से पहले यदि इन्हें बेटियों के रूप में देख ले तो क्या हर्ज है। तो यहाँ पर लेखक बता रहे हैं कि अगर काका कालेलकर ने नदियों को लोक माता कहा है, अर्थात संसार की जननी कहा है, और अगर हम इन्हें बेटियों के रूप में देख लें तो क्या हर्ज होगा, अर्थात कोई हर्ज नहीं है। और थोड़ा आगे चलें, और अगर हमें आगे चलने का मतलब अपनी सोच थोड़ा और आगे बढ़ाएँ, और अगर अपन नदियों को प्रेयसी के रूप में अर्थात प्रेमिका के रूप में देखें तो कैसा रहेगा, अर्थात अपने देखने का नज़रिया अलग अलग है। फिर लेखक ने कहा कि ममता का एक और भी धागा है और वो है बहन, कि अगर हम इन नदियों को अपनी बहन के रूप में देखें तो कैसा लगेगा। तो लेखक कह रहे हैं कि एक दिन मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ कि थोलिंग, थोलिंग तिब्बत की एक जगह का नाम है जहाँ पर लेखक बैठे थे। उस दिन लेखक बता रहे कि उनका मन थोड़ा उदास था, तबीयत थोड़ी सुस्त थी और सतलुज नदी के किनारे वो जाकर के बैठ गए। दोपहर का समय था और उन्होंने सतलुज नदी में अपने नदी के किनारे वो बैठे थे और पैर पानी के अंदर लटका दिए थे। और थोड़ी देर वो उस प्रगतिशील, प्रगतिशील का मतलब होता है बहता हुआ जल में अपने पाँव को डाला तो उन्हें ऐसा लगा कि तन मन उनका ताज़ा हो गया। और लेखक अपने मन में कुछ गुनगुनाने लग जाते हैं, गीत गाने लग जाते हैं। अब लेखक वहाँ पर क्या गीत गाने लगते हैं तो देखिए अपन उस गीत को, हम भी लेखक के साथ साथ उस गीत को गाते हैं। जय हो सतलुज बहन तुम्हारी, लीला अचरज बहन तुम्हारी। लेखक देखो क्या गा रहे हैं कि क्योंकि वो सतलुज नदी के पास में बैठे थे तो लेखक गा रहे हैं कि हे सतलुज बहन तुम्हारी जय हो, तुम्हारी जो ये लीला है, लीला का मतलब होता है आ, कहीं पर नदी तेज बहाव से बह रही है, कहीं पर वो शांत होकर बह रही है, कभी कहीं पर गंभीर होकर बह रही है, कहीं पर उछल कूद कर बह रही है। तो क्या तुम्हारी ये जो अलग अलग जगहों पर अलग अलग रूप है वो बड़ा ही आश्चर्यचकित करने वाला है। हुआ मुदित मन हटा खुमारी, जाऊं मैं तुम पर बलिहारी, कि मैं तो तुम्हारे पास बैठ कर के और मेरा मन बड़ा ही मुदित यानी प्रसन्न हो गया है। मैं तुम्हारे आगे नतमस्तक होता हूँ और मेरे मन की खुमारी यानी सारा द्वेष क्लेश हट गया है, सारा दुख दूर हो गया है। तुम बेटी यह बाप हिमालय, चिंतित पर चुपचाप हिमालय, के हे सतलुज नदी तुम बेटी हो और ये हिमालय तुम्हारे पिता हैं। तुम तो बड़ी चुपचाप हो, किंतु तुम्हारे पिता तुम्हारे लिए बड़े ही चिंतित हैं और चिंता के कारण वो चुपचाप चिंता मग्न होकर के खड़े हैं। प्रकृति नटी के चित्रित पट पर अनुपम अद्भुत छाप हिमालय, जय हो सतलुज बहन तुम्हारी। और लेखक आगे कह रहे हैं कि हे सतलुज बहन तुम्हारी जय हो। प्रकृति नटी के, नट एक जाति होती है, जाति विशेष होती है जो एक पर्दे के ऊपर चित्र कुरे हुए चित्र रहते हैं, पर्दे के ऊपर चित्र मंडित रहते हैं और उन चित्रों के माध्यम से वो उनका सजीव वर्णन हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं। तो नदियों को वो कह रहे हैं कि कि तुम तो प्रकृति नटी के चित्रित पट पर अद्भुत एक छाप हो और ये हिमालय पर्वत उस पर एक अद्भुत छाप है। आज अपना ये पाठ पूरा हुआ। धन्यवाद।